आजी वीटा क्या हाल आपका तो ओर रेट को और आग्य बढ़ाने का टाइम आप लास्ट टाइम मशीनार रेट के कुश्चन आपने किये काफी है तो उसके रिगाडिंग कुछ और पॉइंट्स आज मैं बताऊंगा आज थोड़े टिपिकल पॉइंट्स तो ध्यान से समय न स्क्राइब वेल्यू रेंट आफ दी वर्क्षोप जनल आइडिंग नॉर्बल से पहुंड लगें पहले पावर कलंशन पढ़ने में बड़े असान लगें 20 यूनिट पर आग 20 रूपे के 100 यूनिट एडमिन एक्सपेंसे अलोगेटेड दियो हूं है रपेयर मेंटनेस दि जतना डिक्रिसेशन आएगा उता 75 प्रसेंट वर्क्षोप सुपर्वाइजर की सेलरी एस्टिमिटेड वर्किंग आर्स दियों फिर उसके सवाल केता है सेटप ताइम विच इस रिगादेड इस पुडेक्टिव प्लीस अंडलाइं विटा विच इस रिगादेड इस पु की डेक्रिजिशन विरियबल कॉस्ट मांगे करते हैं ऐसा हो लागा विस से फर्क क्या बड़े सेटप वले असंटिम से हम मेंगी इसी के फोकुस हखेंगे जैसे इन्होंने 50 वीक्स बोलें 40 आर्स के इसाफ़ से तो 2000 आर्स बनते हैं इसके इंदर दो दरां के टाइम आपक गिंदर लुए करकेदा के सेटव टाइम इस रिगारदी डाइस प्रोडेक्टिव फ्रोडेक्टिव जैएव सेट कि उसको प्रोडेक्टिव माने इसी न कि मुड़ार बड़ेक्ट के करते वाग में रिकावरी दो गेजार गिंटे पर ठीक है पर इससे सब्प्या एक अश जहां पहले सोच रहे थे क्या ठादम सोंगे हां ऐसा तो है पर सब आगे आगे देखिए होता है क्या ठीक है एफेक्ट तो तकड़े बागा है काम शुरू करते हैं पहले तो हमने यह आगा है कि मारे लिए अब बेसार 2000 खर्चे देखने शुरू करते हैं मशीना रेट का फॉ स्टेंडिंग चार्जेस विरिएबल एक्सेंस पहला कर्चा कॉस्टों मशीन स्क्रैफिल्यों मशीन गिवन है और अगर आप आगे बढ़ते हैं तो लाइफ आफ आफ दी मशीन इस ट्रेनियर और साथ में लिखा है कि डेप्रिसेशन इस विरिएबल देखो अब लाइफ पर फिर भी कोश्टिन इस सही कि डेप्रिसेशन इस विरिएबल तो मानने कोश्टिन की बात इसी में आपकी भलाई है ठीक है तो देप्रिसेशन को विरिएबल रीट होने दें 44,000 इससे एफ बार के डेक्षन आजाएगे इसको 2000 लिंटे से डिएड करने है तो बेसिकली 4000 रुपे की डेप्रिसेशन को 2000 से डिएड करोगे एनुवल तो 4000 होगी ना 44-40, 44-4 डिएड बार रीट हैगे, 2 रुपे की डेप्रिसेशन आपके पास आपके और सुनते हैं अगला सर्चा要-rent of the workshop, बारे में पॉइंट के आपके जलता है machine occupies 1 4th area of the workshop तो रह आँजाया Raven 25,000 eight to one fourthٍ divided by two thousand 25,000 divided by one fourth divided by two thousand 3.125 को rent ajya रेंट के बार लाइटिंग है, लाइटिंग, एक रुपे परबंथ, लाइटिंग के बारे लाइट पॉइंट्स कुर्षिन में दिये नी होए, तो पॉइंट बिल्कुल सिंपल हो जाता है, रेंट की तरह ही चलना है, एक सो साथ रुपे पर मstar, लाइटिंग एक सवराया कॉइंट बारे अगला पॉइंट पर लाइटिंग के बारे में दो मिनट रच के बाद करें, जादा टेम मिल जाए बिGroup है, admin expenses allocated to the machine 4 पाय है allocated admin ऐमेशा fix होता है 4000 है तो डिवाइड बे 2000 करके एक घंटे किया रहे है allocated admin के बाद repair maintenance है जो की 75 % of depreciation है जितना आपने depreciation लिखा होगा तो 75 % लिखे repair maintenance 2 बे की depreciation है कुदा 75 परसेंट लो जी जर ये भी हो गया वर्क्शॉप सुपर्वाइजर की सब्री तीन हजार उपे परमन था और इसमें वह अपना वन थर्ड टाइम डिलता है गेच रह अब रहे हैं अब रहाएं ओर सुरफवावर जिसमें है जबरत। तो पावर के बारे में लिखा गया है 20 यूनिट पर आप और 20 उर्फे के 100 यूनिट अगर आप लाइटी ले रहे हैं तो ऐसा आप सोचुगे यार 100 यूनिट 20 तो एक यूनिट इतने होगा कि hope in डार के 20 यूनिट है को तो 20 से्थ जिपा को निनट करतें पावर का 4 उपे पर आख 50 वानुड सार इस वत पावर में पावर आचुकी है पावर में पावर आ चुक्इँ बीटा सुनोー कैसे चार्वे पराद से नहीं चले को आपने अपने खर्चे हर परकार के खर्चे स्टेड़ फर्यंटे में नौ है जरे ते-टाना सो गोंटेशन होगें प्रवार यूज़ ने होती है तो जब हम मशीन को रेडी फॉर यूज़ कर रहे होते हैं प्रडेक्शन की फॉर्मलिटी समझ रहे होते हैं उसको तो तो उस चीज़ को इग्नोर कर दें कोशन ने भी कहा है है नो पावर इस अब अगर आपका खर्चा यह है इन 2000 गंटे का और तो रिकवरी 2000 गंटे में करेंगे तो पावर की कॉस्स चालुकर पर आपको है कितनी रही है 3.6 बहुत अच्छी तरह से द्वारा समय है हमारे पास टूटल कितने आप टूटाव समय है रंटाइम कितना अठाटाइम सेटप टैम कितना 200 पर हमने रिकवरी कितने गंटे में सर्थ 2000 इसमें 1800 गंटे बिजली यूज हो रही है यह आपका बिलारा यह बिलारा आपका 200 गंटे बिजली नहीं यूज हो तो आपका एवरेज खर्चा चालुकर आप इसमें कितना 3.6 हां अगर आप सेटप को अन प्रोडेक्टिव मांते हैं तो सिच्वेशन ही होते है आपका 800 इंटू चाहन और डिवाइड वाइड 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 एठान सो फिर मैं इतना शोड नाम चाता है सीथा चाहर परार लगता है पावर में पावर आ चुके वीटा नोट कर लो चिल नहीं इस तरिक्के से आपकी पावर आया करेगा ठीक है तो पावर जब सेट अप कुड़ेप्टे होगा तो यहां डाल लो विमांगे तंग करेगी द्यान लगने सेज़़ए तो पावर पॉस्ट आपकी आगी की वरियाबल थी पॉन्ट सिक्स अब आपने सारे कर्चे अड़कर लो शुरू से लिए के एंट तक तो इसे 3.125, 0.2426 फेर 2, 1.5 फे यह 18.465 रहा है इसको सवाल ने 18.47 की आट सबे रूप में किया है तो इसे सेट अप पॉडेक्टिव तो स्विंग होगी ध्यान रखना पावर में पावर आ जाएगी पावर में पावर बेटा ठीक है ध्यान रखना तो ऐसे सेट अप पॉडेक्टिव लिखने की इनको कुछ बड़े कुर्शन भी दिखाता हूं जो आपको प्रेक्टिस मैनुल में बार बार दिखेंगे यहां एक कुर्शन मिलेगा हमें यह सब कुर्शन नमबर 21 यह सब काफी बार पुच्छा जा चुका एजाम है तो इसे बार याप कुछ स्टोरी सुनाते हुआते हुआ है साथ मशीनें आपके पास पहले दी आपने एक और एड करती है तो आपके अप्ल मशीने कितनी होगी सराथ है न्यू मशीन की लाइफ 12 साल है स्क्रैप विल्यू सतर हजाल हो देप्रेसिशन देखनी शुग पर दता बच्छा बजटेट वर्किंग आर्स 2592 बेस्ट ओन 8 आर करें प्लांड मेंटनेंस टांब के है रिपेर में टायम डेचिट होगा 92 यह इसके बार में थोड़ी चे बात कर तो शुग यह ने इसमें थीन चीज़ें रूं कर रूं कर अग सेटब यह रूं के तीचों कंटे अ सेटप के 92 आर जां तो रूं टांग बच्छता क्ष वाइभ लगे कि अभेज़ निकालनें परालЗд थो इस पर कोई कभी ंवेला सकता कि आप तो अगर तो सेटप अन्ग्णी हो गया और अगर तो सेक्टम क्यूंट अधी Mind-On- differential को टूर अगर सेटठ गडोली ङूंटिव रहा है देश्जन इतने से आपेश होगा गोड़UI मुझे इधनी बहर WAY बढ़नों व्रंगे सब अर्यक्स Jason तू तू नाइंटों से डिवाइड करेंगे इससे एक रेट निकालेंगे इधा आगे इंपेक्ट किया होता है फिर आपनी जॉब्स की रन और सेट अप टाइम का रिकॉल रखेंगे ताहीं खर्चा रिकावर हो सब्सक्राइब मानते बात है रिपेयर को कभी पोडेक्टिन की माना जासा क्योंकि अगर मैं कहूं कि मैं रिपेयर वाले घंटे भी माइनस नहीं गुड़ा और एक्स्पेंस को इससे डिवाइड होगा तो वेर विल यू अर्जस्ट इस 300 आप्स अब रिपेयर कोई जॉब वाइस होना होती ह यह तो यह होता है कि कौटली रुपेयर, मंथली रुपेयर थे, मशीन रोप दी गई है, अब क्या दो दो गंते लगे सर्विस हो माना है, क्या पिछली जॉब की खर्चे में डाल दोगे जोगा दो गैज यह अगली जॉब को डाल दोगे, नहीं सर, किसी को नहीं डाले, जब आपने expenses की, average यह वहला time exclude करके करेंगे, बाइसो या बाइसो बन मैसे, तो rate ज़्यादा आ जाएगे, और repair time का खर्चा सबको मिलेगा, repair time का खर्चा सबको मिलेगा on average basis, इसलिए आ रहें, repair can never be associated with a job, जबकि setup time को किया जा सकता है, repair सारी jobs के लिए उपती है, मशीने repair होंगी, तभी सारी jobs कीते रहोंगी, इसलिए repair को कभी क्या नहीं मान सकते, productive, हमेशन जा मनेंगे unproductive, अब आपके सवाल में, का गया है कि मशीना rate नगालो, if the setup is unproductive, दूसरा, if the setup is productive, कोई नहीं, नगालते हैं, थोड़ा idea लेने कुशिन का हो, maintenance cost रहें, Point No.3 में लिखा कि, मशीन को एक special chemical solution जगी होता है, जिसको आप end of the each week replace करते हो, और आपको 6 दिन मानने के लिए का रियाद देगी, और cost रती है 400 रुपे each time, 400 रुपीज इस टाइम में दे cost रती है, के दा मतलब 324 देज बे, 324 देज बे, 6 दिन बाद जब replace करते होंगे, तो 54 replacements रती होंगे, बहुत ध्यान से कमझे, 324 दिन है, और लिखा था, replace at the end of each week, सिर्फ इतना बढ़के, मन में 52 भी आ सकता है, क्योंकि there are 52 weeks in a year, but question ने कहा, पूरी बात सुन, 6 दिन है, अफ्ते में मले week को 6 days का मात रहे हैं, it means, इनके यहां 324 दिन है, तो total 54 replacements होगते हैं, और सुनते हैं, केद़ चार operator हैं, जो इन 8 मशीनों को सभाल दे हैं, और उनकी average wage per person, 420 रुपे पर week है, week का मतलब यहां भी 54 ही रहेगा, बिजली कितनी है, बताया होगा, सर, no current is taken during maintenance and setup, departmental overhead बजाया होगा, सर, इतने में दो कोशन करके जगाते हैं, चलू जी, दोनों अजंशन पे solve ड़ी, क्या कहती है सरकार, पहले क्या है, setup unproductive, setup unproductive, setup में मेरे पास 2200 आर्ज होंगी, यह बरी standard assumption है, अगर ना भी बोलता मैं यह करना था, आर्ज में आर्ज में आर्ज में आपको बिसी तरहां कोशन हो, इसलिए में आपको परदवाया दिखाते हो, यह रिखोज़ा, यह आपके डोटल आर्ज है, यह run time है, यह repair है, यह setup है, repair is always unproductive, यह उसको हम चार्ज नहीं कर सकते है, यह अगर productive माल लिया तो रूनो आट होंगी, unproductive रिखा तो सिरफ यह है, यह आपको नीचे दिखेगा, यह आपको, setup unproductive 200 मेंटे, setup productive तो इच नहीं कर पर आपके, बस आप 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 आपके दिखते है, इकरचे divide route करने वाली आपका हमां उसको प्यार्स में, fixed, a part, जगा रख लेकते काफी, ठीटा कुछ लगी, यह रेकली, कहानिये शुदू, जैसे अब पहला routine आपको बता है कि पहली लाइन से शुदू कुछा, 12,70,000 की machine यह आपने क्रेदी है, इसकी life 12 साल है, scrap value 70,000 होगी end of the life, assumption अगर ली जाए तो fixed depreciation कह सके, because life years में है, note देखे, ठीक है, हाँ, अगर ICA module देखेंगे, तो हो सकता है कि same question में variable current, अगर आप अगर अगर आप अगर देखेंगे, तो है इसी situation में, deduction यहाँ देखेंगे, अगर मैं आपको calculations अंगर आपको, 12,70,000, minus 70, divided by 12, देखें, 12,70,000 की machine, 12 साल की life, 70,000 scrap, तो यह चीज़ आगे आपको भी लाख होगे, अब आर्स भी दोनों पराँ नहीं, पहले वले कॉलम में, 200 कुंती, इस ते आया 45.45, दूसरे वले कॉलम में, 255, 43.63, और देखेंगे, आगे लिखेंगे आया, maintenance cost 25,000, अगे लिखेंगे आया, maintenance cost 25,000, अगे लिखेंगे आया, maintenance cost 25,000, कैल्कुलेटर के कमाल दिखा रहें नहीं, 25,000, divide by, तर्ले वले में 200 कंती, 11.36, दूसरे वले में 200 कंती, उसके बाद, question कहता है, machine require a chemical solution, जो 400 रुपे में replace होता है, each time, और हमने अभी बात की थी, इसकी 54 replacements होंगी, 54 replacements होंगी in a year, तो इसका जो खर्चा रहेगा, 54 replacements का जो खर्चा रहेगा, इन्टू 400 कर लें, 54 इन्टू 400, इन्टू 400, इस स्लूशन को यहां लेखेंगी, chemical को, 21.600, इसको परार दोनों जम्शिन पे कर गया जाएगा, 9.82, 9.42, हाँ जी, chemical solution के बार, operators का पॉइंट थोड़ा time consuming के बार में करेंगे, नहीं वैसे लिए पहले, पॉइंट के सिंपल मशीना रेट लागो ना, फिर operator आड़कर के comprehensive करते हैं, इलेक्रिसिटी विज, इलेक्रिसिटी यूज़्ट भाई मशीन, दूरी प्रेक्शन, 16 यूनेट परा, आड़ी रेट याड़ी कॉस्ट और तीन उपय परिए परिएट है, no crank is taken during maintenance and setup, तो वह आपको बता रहा है कि ये मशीन, 16 यूनेट यूज़ करती है, एक घंटे में और तीनों पर का एक यूनेट है, पर जब maintenance और setup हो रहा होता है, तब बिजली यूज़ भी होती है, तो अगर मैं एक घंटे की पावर पॉस्ट लेते हैं, 16 यूनेट इंटू 3, 48 रुपी की पावर पॉस्ट है, पहले तो पक्का रहें, 16 यूनेट इंटू 3 उपय परिए परिएट, 48 रुपी की पावर पॉस्ट है, अब पहले case में, हमने 200 गंटे रन किया, इतनी बिजली यूस्ट ही, और 200 गंटे में ही रिकवरी करनी है, तो पावर की आवरेज 40-80 रुपी है, फर्स्ट अजम्शन, वैं सेट अप क्या था, वैं सेट अप क्या था, अन प्रोडेक्टिव, मैंने उसे चार्ज नहीं करना था, अगर सेट अप अगर सेट अप प्रोडेक्टिव ड्रीट होता है, तो बिजली का बिल तो यह ही आए, क्योंकि बिजली यूस्ट हो इतनी हो रही है, पर सारोधी एवरेज 200 गंटे में से हो रही है, जिस चार्जब बारार रेट काम हो जीना, तो बिटा फिर से बोलो, पावर में पावर आ रही है, जिसको आप कुछ समयता ही नहीं थे, अब वो आपको समझा रही है, तो 48 रुपी सिद्धे नहीं लिखते ने हर बार, तोड़ा सोच के, अगर तो पावर आर्स और टूटल आर्स सेन है, तो 48 रुपी से है, अगर पावर आर्स को टूटल आर्स डिफरेंट है, तो कहानी बदल चुकी है, समाले कहानी को होगी, यहाल है पावर, पावर का बिल में आर्स वारों आपको, किसा रिट इस 48 इंटो दिस 200 रुटे, बिल तो आपका ही है, अब उसको डिवेड़ भाई 700 रुटे के पहले वले सिटोशन में, तो 48 रुप इस है, बिल में जेघुट रुटे, इस 22 बंवेट है, 46.07 आया तक है और सुपहर के बाद, पावर के बाद इक असान सा पोइंट, इस पाटमेंटल एन जजरनल ओएट, लुकरेटिए टुथी ओप्रेशन डियूरी लास्ट ययूर, वज थी था। कि तहा डिपार्टमेंट बेंट लेंट जो अलूटेट हुए थी। पिछले साथ वहूँरों पिछासे से थी during the current year estimate कहता है कि 10% बढ़ेंग, estimate कहता है कि 10% बढ़ेंग, it means last year 50 year की allocation आई थी, इस साल 10% बढ़ेगा, इस साल कितनी allocation आईगी, 55,000 दुवारवर, departmental and general operate allocated to the operation, बढ़ेंग, वर 50,000, during last year, during current year 10% बढ़ेंग, अब वर्ड जयाँ से बढ़ेंग, allocated to operation था, allocated to machine, यह तो लिख भी नहीं सकता था, क्योंकि यह machine तो new है, last year तो यह machine ही नहीं थी, नहीं सी, थुड़े पजाबी यह था है, मावले, ठीक है, तो कोई नहीं हिंदी वर्ण को अगर समझ नहीं है, तो कोई वार नहीं थी, बेटा उसको थे, ठीक है, तो यह इस machine के तो हो नहीं सकते, यह तो पूरी वर्क्शॉप के थे, 50 यह पिछले साथ, और आज inflation के कारण कहलें, खर्चे बढ़ जाते हैं, तो वर्क्शॉप को 55,000 का हिस्सा दिया जाता है, अब 55,000, 55,000 इस वर्क्शॉप का हिस्सा है, अब एक machine में कितरा नहीं है, साथ machine देख लो, पहले point में लिखा जाता है कि साथ machine, एक और actor देगी है, तो मशीने कितनी होगी, 8, तो आप य divided by 8, 6875 मुझा है, departmental and general overheads are allocated on the visor number of machines, 7 machines earlier, 1 machine और, total machine कितनी, 8, तो 55 by 8, इस वैसे यह 6875 देख रहा है, इसकी जगा उपर होगी होगी होगी, departmental overheads की, अभी 6875 का note number attach करते हैं, इसको फिर पराल करें, 6875, divided by 2200, this becomes 3.125, in second situation, 6875, divided by 200, this becomes 2.99, ऐसा हुच, चलू, बढ़िये, सर अब काउं सव पोंट बचाए, सर एक पोंट बचाए होगी, पोंट नुबर 4, पोंट नुबर 4, operator भी चाए, 4 operator, control operation of 8 machine, 8 machine समझे है, 7 पहले थी, एक एक, चार बंदे मिलके, ये 8 machine समाद रही, average wage per person, 420 रुपे पर हफ्ता, plus 15% के fringe benefits भी है, fringe benefits भी है, fringe benefits means उने दो facilities दी जासे होते हैं, खाना, पीना, फूद ये, आना जाना, pick and drop ये सकते हैं, तो आपको यह रखना होगा, कि operator की wages में भाई ने 420 रुपे पर week बोल दी है, week इस question में अलगी है, या 6 दिन बाद अफ्ता रुपे बोलाएगा, वो ही point बस hit करेगा, और तो हमने समाली नहीं होगा, जैसे, one week का जो one operator का है, वो 420 रुपे है, जवारा बढ़ेगे, 4 operator control, operation of ATGP, average wage per person, amounts to 420 per week, मैं लगी, one operator, या one week for one operator, 420, तो इसको, मैं अगर, total करो, कि मेरे 54 weeks में, 4 operators को मैं क्या pay कर रहा हूं, so it will be like this, 420 into 54, ये एक operator रहा है आपका, into 4, 420 into 54 into 4, so this is 90720, ये तो उनकी basic wages होगे, plus 15% FBB, FBB दा मतलब Facebook ना आले, fringe benefit है, तो इस वे से मतलब कुछ भी हो सकता है, तो इन सब को add करके, आप चार operator भी टोटल खर्जे तक पहुंचके हो, 1 operator 1 week, फिर 54 weeks आए, 54 weeks आपको बता है, चार operator बने wages होगे, अब ये जहां लखें, कि आपकी 8 machines को, ये चार operator इतने रुपए में handle कर रहे हैं, तो आपको एक machine का अगर खर्चा निकालना हो, तो कैसे आए, 104328 divided by 8, तेरा हजार 41 होगे, तो ये operator wages आएंगे, यहां पर, यहां तब की calculation को आप simple machine hour rate है सकते हैं, फिर operator को अलग से दिखाए, अपरेटर वेचेस, तेरा हजार 41, यहीं दूनों जम्चन पे रहना बढ़ेगा, 200 से डिवैड किया, 5.93 लिए दिया, फिर तेरा हजार 41 को, 290 से डिवैड किया, 290 से डिवैड करने से, 5.69 आ लिए, यही सारा solution है, उन इसको add up करना हा हमारी जिनर वाली, यह दिखें, 45.45, 3.125, 11.36, और अटर आट 9.82, तेर 48, तेर 5.193, तिन सब का टोटल मिला कि पर यहीं, 123.68 आ ला, 123.68 आ ला, 123.68 बहुत ही नॉर्मल और इसी दिवैड, दूसी सुचेशन में कम हैं, कि हमने आर चा रहे, 43.63, 2.99, 10.9, 9.42, 46.07, 5.69, तो वहां टोटल जो है, वो 118.7 आरे देरे पास, थोड़ा बहुत राउड़ो फुटे एगा, तो इस दिवै इस तरह यह कोशन किया जाना था, बहुत पराना और इसा पिटा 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 पिटा, तो यह आपको मैं अगे प्रेक्टिस मैनर और स्टडी माटीरियल स्क्र तो यहां ही बनी, इस पॉइंट के जामने ना, बाकिस अब तो आप कैटलाइस करोड़े और अभी वरते हैं, तो सर अब आपके की तरफ मशीनारेट को मेरे हिताब से हमने काभी कर गए हैं, सर कोई छोटा तो टॉप्री कवर कर रहते हैं, चैप्र खतम होने ऐसा हो जाता ह तो बच प्रेक्टिस में और सटी मिटिरिया से गवर ही करने हैं, सर आप ओरेट के अंडर ओर्वर्स ऑप्शन और टॉप्शन और टॉपिक कर दो हैं, सर भी जाएगा, छोटा टॉपिक है, मैं पॉस्चन पगले ताहूं, इस आउस तो करना ही लिखती है, यह उता आगला जाओं, अगले तो करना अधा कारी मिनाया लिए को फोस्ट टॉपिक की, अंडर अधैश और अभ्णूर अभ्णूर अवर अभणूख्शन और अभ्ण०ोप्शन और अव्णूर अभरेट्स मने टॉपिक के लिए बहले बेस्ट बेस्ट पार्जिया है, यह जैसे उपने यह भी सिखा भी पहले प्राइमरी बनेगी फिर स्केंडरी बनेगी फिर ओवरेट सारे प्रोडेक्षिंग में आदेगी फिर वहां से कोई रेट फिक्स लिया है जैसे पीवन डेपार्टमंट के ओवरेट दसलाग हाने सब मुझे पर दसलाग तो पूरे सारी की एक एस्टिम पूरेट के बनेगी फिर फॉर्जर्टमंट इसे यह पाइस की फिर चाहिए तो क्या होता है जब यहां ओवरेट कि आधान तो अधार दो जाता है जैसे कई बार देखा जाता है कि लेबर गुणेड काम है तो डारिक लेबर आर्स एस्टिमेट कर देजाते हैं कि यासे ले 50 रूपीज पर आर, it means for every labor hour, जो production में होगा, इस department में, 50 रूपी का overrated दावर होगा, अगर एक जॉब में 7 hours लगए labor दे, तो उसकी overrated cost 7 into 50, 350 डाते जाएगा, और एक बास सोचने वादी, यह जो सारी exercise है, यह सब जो होता है, यह pre होती होगी, budgeted, pre or budgeted होगी, यह बाद में करते हैं, यह पूरा साल बीत रहें, तो फिर rate fix करते हैं, फायदा क्या उप्रोष से, recovery कब करोगे, पुरेक्ट बनेगा, रख्टों के स्टोर में, कि यह पूरा साल बीत रहें, फिर हम overrateds निकालेंगे, फिर हम costing करेंगे, फिर selling price देंगे, ऐसा होता है, यह budgeted, यह estimated, यह पहले करना पड़ता है, और जो पहले करना पड़ता है, तो बाद में कम जाज़त हो सकता है, कैसे हैं, जैसे मैंने factory overrated rate, पर direct labor hour fix किया, दो चीज़े बज़ेट की, budgeted factory overrated, और budgeted direct labor hours, जैसे budgeted factory overrated 10 lakh, budgeted direct labor hours 20,000, तो इस रेट आया, 50 रुपी पर डिले लेट, 50 रुपी पर direct labor hour, अब माल लेजरे, पूरा साल बीठ गया, और actual direct labor hours, हुए पूरे साल में 18 रुपी और जो actual overrateds आई, actual factory overrateds, 9,50 रुप, तो हमने एक rate fix किया, हमने एक rate fix किया, और भी हर गेंटे के पीछे, पचास रुपे का overrated record करेंगे, हमने सुचा था, 20 रुपी पर गेंटे काम करेंगे, एक्चुल में ऐसा हुआ है, एक्चुल में कितना काम हो, 18,000 रुपी तो अगर हम overrated, absorbed देखे, overrated absorbed word उख्खा लगेगा, तो इसकी दिखा, recovered word यूज कर देगा, समझ भी आहे है, recovered, तो गैसे तने है कि 18,000 रुपी हमने काम किया, पर आर 50 रुपी की recovery है, तो 9,000 रुपी है, overhead recover या absorb हो जोगा, वेरास जो actual overhead वो इतना है, actual overhead इतना, absorb इतना है, तो there is an under absorption, यहाँ is under absorption, under absorption, तो हम 9,000 रुपी recovery कर पाएंगे, actual खच्चा नौ बचाल सब, तो मतलब हम अपने प्रोडेक्ट पे, हुआ हुआ हुआ, पूरा खर्चा, recovery ही कर पाएंगे, पचास या रुपया रहे गएंगे, so there is an under absorption by rupees 50,000, समय यह बात थोड़ी सी आपने, ठीक है? यह topic, फिर topic बहुत आगे जाएंगे, कहता है कि भाई, अगर यह under absorption आई है या ओर भी आसकते हैं, तो एस्तिमेंट के नेवर बी, of such kind कि under absorption यह कुछ भी हो सकता है, तो उसका further treatment भी को, इसका आगे treat मने क्या होगा, यह भी बताऊगा, तो यह जानने के लिए, एक full-fledged question के थूर रेखते हैं, तो जादा अच्छा रहे हैं, हमारे पास question number 47 इस चीज़ को करने भी है, वहा लिखा, एक्सलेंट रिकवर ओरेट, at a pre-determined rate, of 50 rupees per man, एक दिन लेबर का लगता है तो 500 rupees, दूर दिन लगता है तो 100 rupees, अब एदर टूटल factory expenses incurred, and man day actually worked, are these, factory expenses actual में 79 lakh है, और actual man day थे 1.5 lakh, तो बच्चे समझ रहे हैं, वो calculator ठाके शुडू होगे होगे, कि हाँ भी, एक दिन का rate तो 50 rupees, अब दिन actual में कितने, 1.5 lakh, यहां से recovery दिखना ही शुडू होगे, absorb दिखना शुडू होगे होगे, फेले इतना ही करते हैं, तो आगे बहुत बड़ा पहरा है, वो में confuse करेंगे, पहले लिखते हैं, factory overhead, factory overhead absorption rate, factory overhead absorption rate, factory overhead absorption rate, is equal to 50 rupees per mand day, 50 rupee per day, 50 rupees per day. 50 rupees per mandate, उसके बड़, actual mandate की बात करते हिं, actual overiads के बात करते हिं, पहले तो actual mandate की बात करते हैं, actual mandate नेज乾 के देख कि मापनी तो इस से ऑरेड़ आपस्वाब्स आजएंगे कि एक दिन अगर लेबर का रखता है तो पचास कोई की ओड़ा दो दिन लगके पॉडेक्टिकी में की मैं सौर पेडा दूंगा पर क्या करण्टी है कि यह जो रिकवरी आई है यह हमारे पूरे खर्चे की रिकवरी है कि यह तो सुर्फ बजट से मेठा बजट अपने घर का बना लो कि महिने वे खर्चा होगा कोई ना कोई आ जाए जो बजट को हिला देगा समझे के तो एक्चुल ओर इस इससे डिफरेंट ही होगे है एक्चुल ओरेट्स यह होएं सेवंटी नहीं जाए तो यहां मैं फिर यही बूलना चाहूंगा कि यह जिए अंडर अब्सॉर्प्शन अंडर अब्सॉर्ब्स अ अरिक यहीं जांटल तो आपने समझेट नहीं हो पाई तो आपने सेवंटीनाइग खर्चा कि इसमें रिकवरी कितने गई है सेवंटीफ तो अंडर ओप्शन है चार लाग यह आपके यह ओड़वरेट्वरेट्स पर व्यापने चार लाग होगा पना है जो किसी पुरेट क किषों से कंपेर अगर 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 ऑब्सॉप्शिन है तो सो एखास थे और रूपसुन अगर जोन के बट देर वस नो उपनी FG, सेमिलरी देर वस नो फॉप उपनी यूनित अधी बिगिनिंग, ना ये उपनी व्यूपी था, बट अधी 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 पिरिट, दस जावर उपनी यूनित थे, मले ख्लोजिंग व्यूपी था, विच में भी ट्रिटेड, फिफ्टी प्रसेंट कम्प्लीट, कहतार रीजन्स पता करने पे, कि अंडर अधॉप्शन क्यों यह पता चला, विट वस फाउंड आउट, कि सिक्स्टी प्रसेंट, वस दूट डिफेक्टिव लैंग, जो आपने बजट बनाया था, उसमें एरर्स की, खिने और अश्यारे थाकाठे, यह आपने खर्चे ठीक प्रडिक्ट्ट लीए इसा हूं सकता है, कि खर्चे ठीक प्रडिक्ट किये और आँच ठीक प्रडिक्ट लीट किये, स्रब कोई प्रडिक्ट कारी निससमता, अंच्रेश कहता है अंडर, एंड, ओर अब्सॉप्शन, वोथ हर एविल्स, बले दोनों पुराईया हैं, बट अंडर अब्सॉप्शन इस बिगर एविल्स, सर इनको मिनिमाइस किया जा सकता है, काट डाउन नहीं किया जा सकता है, छोटे छोटे बजट बनाए, महीने के, तो कम है, हफ्ते बना होगे, और कम है, जीतना बड़ा बजट बनाओगे, उतनी बड़ी अंडरोग उप्शन लेखे जाओगे, ठीक है, अब कैसे मैनेज करमें, सर इसके लिए ट्रीटमेट तो पही होते हैं, तो आपको पहले अबदानी कोशी करता हूँ कि किस तरह ट्रीट किया जाता है, सर ज जो डूटू इंक्रीज इन कॉस्ट, बने इंफलेशन, ऐसे इंफलेशन जो बजट मिनाने काला सूट नी सकता है, अब इंडिया में किसमेंज हो जाथा कि 40-50 किलो बले जाल, 200 बे किलो हो जाएगी, ऐसे वले इंफलेशन के लिए बजट दीना मन सकते हैं, ऐसे वले इंफ एसे कुर्शन बताएगा कि कि दिफेक्टिव प्लैनी की वैसे कितनी ही, बताने का ताँ कुर्शन के रहे, तो लिखें तो उसने लिखा है कि on analyzing the reasons, 60% were due to the defective planning, तो लिखते हैं, आंसर में आपी, treatment of, treatment of under absorbed morates, इसके दो पार्ट वन पार्ट वन डिफेक्टिव प्लैनिंग जितनी डिफेक्टिव प्लैनिंग की वैसे हो पार्ट वन में आ जाएगी कि 60% of under-absorbed overheads मतलब की 4,0,0,0,0,0,0,0,0 जो टिफेक्टिव प्लैनिंग की वैसे है किसमें ट्रांसुर करते हैं पी एंडल अकांट में पींडल अकांट में लिफो जी 60% of under absorbed overheads इसको पी एंडल अकाउंट में डाल दू अब जो पार्ट 2 है पार्ट 2 60% ऐसा है अब पार्ट 2 इस दू इस दू इस दू इस दू इस दू इस दू इस पार्ट 2 के लिए आपको सर्थ सप्लीमेंटरी रेट निखाना होगे कि अब अब आपको वताने ही कोशी करता हूं फिर उसके साथ आप समझेंगे मेरे से अब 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 बरिह है कि इस दू निखेगे डू जितना आप ओर — इसके ग्रीट हरेंगी अब जो आप पी केस में सार्य में? x आपके सार्य निपोर्टी प्रेसन्त इंड हरेंगी दिवैड भै निट्स प्रोड्य। युनिट्सPN प्लस इक्वेड दीट्स तो अब हमारे केस में टोटल अंडर्वाव्ड ओवरेड चार लाग है उसका 60 प्रसेंट तो यहां आ गया कितरा बचल सर्फ 40 प्रसेंट एक बार पेज अडिज़ेश्ट कर दें तो यह 40 प्रसेंट आप 4 लाग का लाओगी तो यह एक लाग साथ जार उप्या होगा नीचे यूनिट प्रद्वूस्ट प्लस उडिए यह समझते हैं तर जो कॉस्टिंग करवा ही जाती है तो फ्रुवाती जो चैटर क्राइब वहां प्रॉटेक्शन का एक फॉर्म्ला सथा जाते हैं तो असे लिगरेट प्लस लोजिंग स्टॉप माइनस उप्निंग जैसे प् जैसे यूनिट प्लस लुजिंग माइनस उप्निंग अध़िए पैंशना हो चैटर यूनिट दिए और धी अग्टी दॉटिंग जो जैल और ने ग्लेट ता मैंने तो मैंने जैल यूनिट में लिग जिया थी और फिर सर लूजिंग फ्रॉसिंग ऐड फ्रॉसिंग एक नि 5000 वरिंज टॉक ओपनिंग जीरो तो 35,000 उनिट तो प्रेक्शन के सीधे सीधे है अब ये इक्विलेंट यूनिट है WIP के या तो WIP वो यूनिट होते हैं जो बेटर देन रॉंग देल होते हैं बट लेसर देन फिनिश्बूट्स इन पर रिसोर्स का नंचन और एफट्स पूर पूरी नीज होती समी कंप्लीट होती है अब अपने कुश्ण में हैं सर बिलकुल है कुश्ण में बदाया था कि वारे दर्स इया निट उनकंप्लीट है विच में भी ट्रिक्टिट 50% कंप्लीट कि जिसे तू 50% कंप्लीट मांग सकते हैं तो सर 10,000 यूनिट को उठाओ 10,000 विचा उनकंप्लीट को उठाओ उसका 50% करते हैं इससे उनकंप्लीट यूनिट आपके पांच यार आगें अब अगर आप इसको यहां 35,000 और यहां 5 एड़ करके डिवाइड करने तो सप्लीमेंटरी रेट चार उपे पर यूनिट आगें बलूए सप्लीमेंटरी रेट क्या गया रहा है कि एक लाग साट दोर प्या ऐसा है जो तुम तुमारी गल्ती नहीं है कि यह तुम क्यों नहीं रिकावर कर पाए क्योंकि यह कुछ ऐसी इंफलेशन की वजह से था जो सोचा ही नहीं जा सकता था बज़ेट बनाते पर तो में इस पैसे को अरजस्ट कर दो 35,000 बन गें दस जार बन वें पर दस जार को दस ना लिखो नहीं तो उन पे ज्यादा वेट डल जाएगा उनको इकुलेंट करके लिख दो इकुलेंट करके लिख दिया पांच यह इस हर यूनिट की कोस्ट चार पे पर यूनिट बढ़ानी कई फिरंगी इसमें बुक्स में यह भी लिखेट सब पोस्टमार्टम एक्ससाइज क्योंकि एक्चुल में तो खर्चा हो गया रिकवर नहीं होगा अब तुम यह करो चैनातरो उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है नमबर लेने हैं करना तो पड़ेगा तो सप्लि एक इसे की फ़ावी कुर्षि Peach दूसरी सीचूइशन के इंक्रीजिन क्लोजिंगेवजी नहीं प्रूजिंगी विल्यु बढ़ा गों पंच ज़र इंटू चारव ज़कर को प्रूजिंग है की तीसरी सुचूइशन को इंक्रीसें क्लोजिंग विए कि को हां जब क्लोजिं को बढ़ा रहे होंगे गलती से भी 10,000 उनिट नहां लिखना अगर 10 लिखे भी गए फटाफट 50 परसेंट याद आ जाना चाहिए तो यहां से 20,000 और बढ़े गए टूटल आपका 1,60,000 उनिट इसमें अर्जस्ट होगे इक लाग 60,000 उनिट देखे हमारे पास चारलाग रुबे की शौट फॉट इसे पिंदल में चला जा लेकिए तो पिर फिर मने गगा जी एक लाग 60,000 साथ ऐसे एक आपने अरजस्ट होगा ठीक है तो चारलाग रुबे जो अनड़स्ट्टिट या नअभज़ॉड रही गया सब्सक्राइब तो एक चुटा है संथ है अंडरोर्वर्थ ऑप्शन पर शिरुवाती समय एक इसके साथ का कुशन आपको ओरली डिसकस करवा थी है वो आपने खुद करना करते हैं अगले वार प्रेक्टिस मेनौल और सब्सक्राइब की बारी आसकी है तो वीडियो देखते वह आसपास रखे जाना है ठीक है कुशन नुबर 39 बिल्कुल इसका भाई है वाव एक दो स्पेशल पॉइंट्स है जो समय नहीं है इन्हें बैनफेक्ट्रिंग उनिट्स को रिकवर किया जाता है एक प्री डिटर्मेंट रेट को जो 20 रुपी पर देबरार है अब टोटल टोटल ओरेट पेड एंड लेबरार एक्ट्री वर्ट आटीस जैसे ओरेट पेड पेड वर्ट इन पेड फॉट्टी लाहें लेबरार्स दू लाग टीस यार बनें वो सारा वैसे ही है यह सम्झाना है इस एक्ट्री ओवरेट्स में पच्दालिस लाग की फिगर में कुछ जिसके लिए बजट बनाने वादा प्लैन नी कर सकता था एक लाग पच्छी जार रुपे पेड टू वर्कर फो स्ट्राइक ये इसमें इंक्लूटेड है स्लूर करना पड़ेगा पच्छी जार की पनेल्टी दीगी अंडरेट साइंस चालीज आर के आप्सुलीट स्टूर अटाने पड़ेंगे तैन थाउजन तूवर्ट स्टूमेबल है तो को लड़ाई जगड़ा था मिछले पीरड का प्राइट अप्टे हो रहा है कि दो लाख रुपे स्टिल पेड़ है सेकेंड पॉंट जाता है सब पॉंट जावर्दस पसाया हूं इसमें एक कॉंसर्ट हो आपको बाग्याब करेंगे जैसे एक्ट्वल ओवरेड टेड एक्ट्व ओड़ेट एक्ट्वरेड टेड रियोन 45 लाइट इसमें एह तैस इसमें पर नॉर्मल फ्लैश नॉन रिक्रींट इसमें एक भी चीड जो चार के चार दियो सारे अबनॉर्मल या नॉट्री न उसके लिए भजट बनाने वाले की कोई करती है उसे क्या बता था स्ट्राइक जो हुई थी विदा लेबर कोट का अवार्ड है और अगर पता भी था ऐसे घर्चे का दिम बन दें जाते हैं यह एंटिटी बेर करती है एक साइस पनेटी जाएगा जैसे कि फेक्ट्री ओवरेट आउट्सेंटी एड़ी एंट दो लाग रोगे तो यह लाग पाट हो लेगा केते हैं सर पंताली लाग ही दियो तर पहले दी फिर आपंताली पी आज़ें सर अब मैं क्यों दो लाग की बनॉर्मलिटी दो लाग ही बेवल है तो एड पंताली लाग लाने के बार कुश्चन डिटो से मैं जैसे पहले किया गया सिक्स्टी फॉर्टी सारी बाते वैसे हैं ठीके विटा आज के लिए इस वीडियो में पार्ट शिक्स को यहां क्लोज करतें और फाइल का अगे अप्लोड होती जाएगी चैनल को सुस्क्राइब क करें आगे बढ़ाएं इंजोई करें आगे जाके आर्टिकी डिस्कुशन भी आने वारी इस्वादी